Hello everyone, welcome to Magnet Brains. This is Indra Vikram. और इस वीडियो में अब क्या पढ़ना है हमें, इस वीडियो में रेनेसांस के अगले मोटिवेशन को, अगले थ्रस्ट को पढ़ना है। यानी अभी तक आपने ह्यूमनिस्ट व्यू में बाकी सारी चीज़ें तो देख ली, लेकिन क्या कहीं ना कहीं ये यूरोपियन रिवाइवल जो है, ये इटालियन स्टेट्स में एक तबका जो रह गया है हमारा, उसको पढ़ना ज़रूरी नहीं है क्या? उसको भी पढ़ना ज़रूरी है। तो ये कौन सा तबका है, ये कौन सा सेक्शन है? वुमेन्स का सेक्शन है हमारा, महिलाओं का सेक्शन है हमारा, ठीक है। तो इस वुमेन के सेक्शन में अब हमें ये जानना है कि उस समय में महिलाओं की क्या कंडीशंस थी, क्या उनके एस्पिरेशंस थे, क्या उनकी आकांक्षाएं हैं, ठीक है, क्या <clears throat> वो क्या चाहती हैं बेसिकली, किस लेवल पर उनको मोटिवेशन मिला उस समय के यूरोप में, ये सारी चीजें समझते हैं इस वीडियो में, the aspirations of women, ठीक है। <clears throat> तो positions of women in the families of merchants however was somewhat different. देखो, ये जितने भी इटालियन स्टेट्स हैं, ठीक है, जिन इटालियन स्टेट्स की हमने बातें करी हैं अभी तक, स्पेशली जिनकी वेनिस की, जिनेवा की, फ्लोरेंस की, तो ये जिन शहरों की हम बात कर रहे हैं यहां पर, और इसको आप साथ-साथ पुराने फ्यूडल सिस्टम से भी कंपेयर करते चलना, ठीक है। जो हमारी पुरानी जो फ्यूडलिज्म वाली सोसाइटी थी, सामंतवादी व्यवस्था, उसमें महिलाओं की क्या स्थिति थी। तो कंपैरिजन अगर हम करें तो पुराने समय में मिडेवियल टाइम पे हमारा जो व्यवस्था थी, जिसमें जब फ्यूडलिज्म चल रहा था, उस समय भी देखो वुमेन्स की जो कंडीशन है उसमें बहुत सारी वुमेन्स अगर चाहें तो वो नन बन सकती थी, यानी अपनी लाइफ को स्पिरिचुअल परसूट्स के लिए, स्पिरिचुअल ऑब्जेक्टिव्स के लिए, स्पिरिचुअल गोल्स के लिए डेडिकेट कर सकती थी। तो ये वाला कंसेप्ट था पहले भी एक तरीके से कि स्पिरिचुअलिटी के लिए, आध्यात्मिकता के लिए जगह थी महिलाओं के लिए भी, ऐसा नहीं था, ठीक है, कि महिलाएं जो हैं वो स्पिरिचुअल डोमेन में एंटर नहीं कर सकती थी। लेकिन फिर भी आ, आपको पता है कि प्रीस्ट महिलाएं नहीं बन सकती थी। स्पिरिचुअल प्रीस्ट वाली जो कंडीशन थी उसमें ना, चर्च में जा, नहीं जा सकती थी, प्रीस्ट सिर्फ मैन बन सकते थे। मोनेस्ट्री में मॉन्क के साथ नन जो है वो रह सकती थी और बाकी अपनी स्पिरिचुअल लाइफ को ये लीड कर सकती थी। उसके अलावा कहीं पर हमें कोई और एविडेंस नहीं मिलता है, कहीं पर भी हमने नहीं देखा कि वुमेन का नाम आया हो। इसका मतलब ये फ्यूडल सोसाइटी जो थी उसमें महिलाओं को सिर्फ जो थर्ड हमारा सेक्शन था, थर्ड ऑर्डर था, उसमें पुरुषों के साथ बराबर सिर्फ काम करो आप, और उसमें भी काम में भी ये होता था कि ठीक है चलो <clears throat> खेतों में एग्रीकल्चरल पर्पस पर, कल्टीवेशन वगैरह में या बाकी कुछ कामों में इनको लगा दिया जाता था। कंपैरेटिवली थोड़े से कई बार डेलिकेट कामों में इनको लगाया जाता था, हार्ड एक्टिविटीज़ या कुछ रफ जो काम है वो इनसे उतने ज़्यादा नहीं करवाए जाते थे। तो इस तरीके से आप देखोगे कि थोड़ा सा लीनियंसी हल्की फुल्की मिलेगी, बट महिलाओं के लिए कुछ ऐसा लिटरेचर, एजुकेशन और इस तरह की कुछ फैसिलिटीज हो, ऐसा कुछ हमें जिक्र नहीं मिला है। तो फ्यूडल सोसाइटी से कंपैरिजन करने में इतना समझ में आ गया कि जो यूरोपियन मिडिवल सोसाइटी थी, मध्यकालीन समाज था या जो सामंतवादी व्यवस्था चल रही थी, उसमें महिलाओं के एजुकेशन के लिए, महिलाओं के पॉलिटिकल अपलिफ्टमेंट के लिए हमें ज़्यादा रोल देखने को नहीं मिलेगा। उनका एजुकेशन जो है खासकर थर्ड ऑर्डर कुछ भी नहीं, ठीक है। पॉलिटिकल लीडरशिप हमें बहुत आगे जाके तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी के आसपास कुछ लोगों की मिलना शुरू होगी, वो भी इससे जब थोड़ा सा लिंक हो जाएगा ये वाले फेज से, ठीक है। सो सोशल स्ट्रक्चर जो है वो सोशल स्ट्रक्चर में आप देख ही रहे हैं कि थर्ड ऑर्डर में बाकी लोगों के साथ काम करने में ही वो लगे हुए हैं, ठीक है। तो कोई बहुत चैलेंजिंग पोजीशन नहीं है वुमेन्स की, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ तक ही रेस्ट्रिक्टेड है। लेकिन अब आगे आगे जैसे आप देखोगे तो आगे आगे आपको थोड़ा सा परिवर्तन मिलेगा, हालांकि कोई बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी थोड़े से परिवर्तन मिलेंगे। हाँ, ये जरूर है कि कुछ लोग हैं, कुछ ऐसे वुमेन्स हैं जो आगे बढ़ेंगी और वो स्कॉलर की तरह हैं, है ना, बहुत बड़े स्कॉलर्स की तरह, बहुत बड़े जो ह्यूमनिस्ट फिलोसोफर्स थे, मेल फिलोसोफर्स, उनके साथ आप देखेंगे अपने भी बराबर व्यूज़ दे रही हैं, है ना, लेटर्स के एक्सचेंजेस हो रहे हैं, यानी अपने ओपिनियंस जो थे वो वो लोग एक दूसरे से लेटर्स के थ्रू एक्सचेंज करते थे, है ना, यूनिवर्सिटीज़ में लेक्चर देने जा रही हैं। तो वुमेन्स कुछ ऐसी आएंगी जो थोड़ा सा लाइमलाइट में, थोड़ी सी लीडरशिप जो कहेंगे कि डोमेन में है। अदरवाइज बाकी नॉर्मल वुमेन्स की बात करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा कंसिडरेबल रिफॉर्म्स नहीं है यहाँ पे, फिर भी थोड़ा सा है कि चलो पहले की तुलना में तो बहुत कुछ है, क्योंकि अब वर्ग भी बदल गया। तो महिलाओं की जो स्थिति है उनमें आप चूंकि अब क्या है, ज़्यादातर जो फैमिलीज हैं वो क्या है, मर्चेंट्स हैं, खासकर इन शहरों की बात करी जिन, जिनकी हमने इटालियन स्टेट्स की, तो इन इटालियन स्टेट्स में ज़्यादातर लोग कैसे हैं, व्यापारी हैं। अब इनमें जो व्यापारी हैं, मर्चेंट्स हैं, ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा अलग है कंडीशन और बाकी जगहों पर अलग है कंडीशन, ठीक है। Shopkeepers were very often assisted by their wives. इसका मतलब ये हुआ कि शॉप को रन करने में अगर महिला बराबर का योगदान दे रही है, इसका मतलब समाज में पुरुष जो है ये महिला को सिर्फ और सिर्फ हाउस होल्ड एक्टिविटी तक रेस्ट्रिक्ट नहीं कर रहा, उसको इक्वल कंपेनियन की तरह ट्रीट कर रहा है कि हाँ ठीक है चलो मेरी जो प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ हैं उन प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ में आप इक्वली जो है वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। क्लियर है? तो शॉपकीपर्स वगैरह जो होते थे, दुकानदार वगैरह जो होते थे, व्यापारी जो वगैरह होते थे, खासकर वो व्यापारी जिनकी एस्टैब्लिश्ड शॉप्स वगैरह होती थी, फार्म्स फर्म्स वगैरह होती थी, तो इनकी जो वाइफ्स होती थी वो बराबर उनके हेल्प करते थे उनकी।
उनकी सहायता करती थी वहां पे। तो ये एक चीज आपको देखने को मिली। चलो, तो मतलब कुल मिला के थोड़ा सा आप देख सकते हैं यहाँ पे एक कंसिडरेबल अमाउंट में इक्वलिटी प्रैक्टिस हो रही है। चलो, in families of merchants and bankers, अब थोड़ा सा और बड़े परिवारों की तरफ जाएंगे, यानी जो मर्चेंट्स हैं, यानी जो बड़े मर्चेंट्स हो गए जो मूव करते रहते हैं, ठीक है, या फिर जो बैंकर्स वगैरह हो गए, ठीक है, तो ये जो बैंकर्स वगैरह हो गए, इनकी जो वाइफ्स होती थी ये उनके बिजनेसेस वगैरह को भी देखती थी, खासकर उस कंडीशन में जब उनके मेल काउंटर पार्ट्स जो होते थे, यानी उनके यहाँ जो पुरुष वर्ग के लोग होते थे वो घरों में नहीं रहते थे या बिजनेस रिलेटेड एक्टिविटीज से बाहर जा रहे होते थे, कहीं पर बाहर जा रहे होते थे, तो लोकल लेवल पर जो बिजनेस एक्टिविटीज हो रही हैं उनको वहां पे जो वुमेन्स होती थी वो मैनेज करती रहती थी। तो इस तरीके से मैं कह दूं कि अब हमारी जो कंडीशन है इस, यानी जो सोशल पॉलिटिकल कंडीशन है, इसमें वुमेन्स की कंडीशन थोड़ा सा इंप्रूव हो रही है, ठीक है, थोड़ा सा पॉजिटिवली जो है वो <clears throat> मूव कर रही है। चलो, इसके अलावा अब आप देखेंगे कि कई बार लीडरशिप रोल में भी आ रही है। मान लीजिए किसी व्यापारी की मृत्यु हो जाती है, समय से पहले अर्ली डेथ हो जाती है, अब ऐसे कंडीशन में उसके बिजनेस को कौन मैनेज करेगा, उसके बिजनेस को कौन आगे रन करेगा, तो ऐसे कंडीशन में जो उसकी विडो होगी, यानी उसकी जो विधवा पत्नी होगी, वो अब लार्जर पब्लिक डोमेन में आ जाएगी, यानी उसकी जो पब्लिक डीलिंग्स हैं वो ज्यादा बढ़ जाएंगी और अब वो वही सारे काम करना शुरू करेगी जो उसका हस्बैंड करता था बेसिकली। यानी कि जिस तरीके से बिजनेस की एक्टिविटी उसका अभी तक हस्बैंड मैनेज करता था, सेम उसी तरीके से अब वो वाइफ जो है वो मैनेज करना शुरू कर देगी, ठीक है। तो ये वाला सिचुएशन हमें लेकिन एरिस्टोक्रेटिक फैमिलीज में मिलता है, यानी एक, एक ऐसे वर्ग में मिलता है जो एक आ, कह दें तुलनात्मक रूप में कंपैरेटिवली थोड़ा सा एक उच्च वर्ग था, ठीक है, एरिस्टोक्रेट्स थे, थोड़ा सा आ, कहें विशेषाधिकार संपन्न जो है समाज का हिस्सा था। यहां पर आपको ये देखने को मिलेगा। क्लियर है। <clears throat> कुछ महिलाएं ऐसी हैं, a few women were intellectually very creative. कुछ महिलाएं आपको ऐसे भी मिलेंगी जो बौद्धिक रूप से काफी क्रिएटिव हैं, यानी एक तो हाउस होल्ड एक्टिविटी की तरफ भी आप देख रहे हैं तो हाउस होल्ड एक्टिविटी में भी वुमेन्स के रोल है, ठीक है। तो कुल मिला के जो ह्यूमनिस्ट व्यू है उसमें जो अभी आपने पढ़ा कि मेनी साइडेड, यानी कि बहुत सारे उसके पहलू हो सकते हैं, उस बहुत सारे पहलू का यहाँ पे रिफ्लेक्शन हो रहा है, बहुत सारे पहलुओं का रिफ्लेक्शन हो रहा है। मतलब ह्यूमनिस्ट व्यू में ऐसा नहीं है कि महिलाओं की स्थिति बहुत रेस्ट्रिक्टेड है, यहाँ पर महिलाओं की गतिविधि जो है वो एक घर चलाने वाले इंडिविजुअल से लेके घर चलाने वाले पर्सन से लेके बिजनेस में सहायता करने वाली बिजनेस वुमेन, ठीक है, और इवन जब वो उसके हस्बैंड्स की डेथ हो जा रही है तो उस दौरान वो पूरी तरीके से बिजनेस को हेड कर रही है, बिजनेस वुमेन बन रही है वहां पे, क्लियर है, और ज्यादा बड़े पब्लिक डीलिंग्स को, पब्लिक रोल को प्ले कर रही है, क्लियर है। और इसके अलावा जो है ऐसा ही नहीं है कि सिर्फ इन तीन फील्ड में, इसके अलावा स्कॉलर्स भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। बहुत सारी महिलाएं ऐसी हैं जो एजुकेशन के फील्ड में भी आगे बढ़ेंगी और वो स्कॉलर्स के रूप में एस्टैब्लिश करेंगे अपने आप को। इसका मतलब कि पढ़ने और लिखने आगे बढ़ने, यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में शिक्षा के जो स्कोप हैं इसमें बराबरी का हक मिलना शुरू हो गया था, ठीक है। So womens were intellectually very creative at that time, ठीक है, and sensitive about the importance of humanist education. मानवतावादी जो शिक्षा उस समय प्रचलित है, उस मानवतावादी शिक्षा के प्रति महिलाओं का जो रुझान है वो बहुत तेजी से बढ़ रहा था और वो उन सारी चीज़ों को सपोर्ट करती चली जा रही थी, उन सारी एक्टिविटी को सपोर्ट करती चली जा रही थी जो एक्टिविटी उस समय के ह्यूमनिस्ट फिलोसोफर एस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है, जो एक्टिविटीज उस समय के ह्यूमनिस्ट फिलोसोफर एस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे थे। तो इनका पर्पज सिर्फ यही था कि जब बात ह्यूमनिस्ट की आती है तो ये एक कलेक्टिव वर्ड हो गया। ह्यूमनिस्ट में कहीं पर यह डिफरेंशिएशन नहीं है कि मैन और कहीं पर यह डिफरेंशिएशन नहीं है कि वुमेन, यानी human means both the man and womens are और मस्ट बी इक्वली ट्रीटेड, यानी लगभग समान है। और हो सकता है कि उनके अभी तक थोड़े से वैचारिक अंतर थोड़े से बने थे, थोड़े से मतलब आइडियोलॉजिकल डिफरेंस बने थे। आइडियोलॉजिकल डिफरेंस का मतलब अभी इतनी इक्वालिटी प्रैक्टिस होनी नहीं शुरू हुई थी, लेकिन फिर भी इसका मतलब ये नहीं था कि उसी लेवल पर जिस लेवल पर पहले डिस्क्रिमिनेशन था या जिस लेवल पर पहले ट्रीटमेंट होता था उस लेवल पर अभी भी था। नहीं, अब ह्यूमनिस्ट व्यू का मतलब साफ हो गया था कि हाँ, काफी हद तक महिलाएं जो है वो उन सभी कामों में पुरुषों के बराबर या लगभग उनके जस्ट एक सहायक के तौर पर, ठीक है, उनको हेल्प करने के तौर पर जो है वो कर सकते हैं, ठीक है, यानी एक जस्ट सेकेंडरी बैकअप के तौर पर उनके। देखो यहाँ पे एक बहुत महत्वपूर्ण चेंज आपको दिख रहा है, ये जो नया परिवर्तन हो रहा है, इस नए परिवर्तन में अभी मैंने कहा कि ये जो इक्वालिटी है, इस इक्वालिटी का थोड़ा बहुत हमें रिफ्लेक्शन दिख रहा है, लेकिन इक्वालिटी का रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन जो है वो सिर्फ कहां पर है, जहां पर असिस्ट करने की बात चल रही है, ठीक है, जहां पर असिस्ट करने की बात चल रही है वहां पे तो रिफ्लेक्शन है, लेकिन क्या वो एक पुराना जो एक कंसेप्ट कुछ वीडियोस में हमने अभी इसी, इसी चैप्टर की वीडियोस में शुरू किया था, क्या वो कंसेप्ट इन्हीं वुमेन्स के ऊपर भी लागू हो रहा है, है ना? नहीं। So the new deal of individuality, यानी ये ह्यूमनिस्ट व्यू जो है, इस ह्यूमनिस्ट व्यू में एक ये जो नया कंसेप्ट आ रहा था किसका, सिटीजनशिप का, ठीक है, ये आपने शुरुआती वीडियोस में ही इस चैप्टर के पढ़े थे कि हमारे जो इटालियन स्टेट्स थे वहां पर क्योंकि जो फ्यूडलिज्म है वो उस लेवल पर डीप रूटेड था नहीं, और इस वजह से वहां पर बैंकर्स, मर्चेंट्स, ट्रेडर्स ये लोग ग्रो कर रहे थे और धीरे धीरे ये लोग वेल्थ की तरफ अट्रैक्ट हो रहे थे, और इस वजह से अब चूंकि वहां पे कोई बहुत ना पोप का इतना बोलबाला है, ना कोई बड़े फ्यूडल लॉर्ड्स हैं, तो फ्यूडल लॉर्ड्स भी नहीं है और पोप भी नहीं है, इस वजह से वहां पर जो सामान्य व्यक्ति है वही आगे बढ़ रहा है, और वहां पर सिटीजनशिप का सेंस ऑफ आइडेंटिटी जो है वो डेवलप हुई और उन शहरों से लोग अपनी पहचान बनाने लगे और सिटीजनशिप का कंसेप्ट डेवलप होना शुरू हो गया। तो ये सिटीजनशिप का कंसेप्ट का मतलब है कि एक वैध, एक वैलिड नागरिक है ठीक है, एक वैलिड सिटीजन है, एक वैलिड इंडिविजुअल है जो डे टू डे जो भी हो रहा है, ठीक है, सोशल पॉलिटिकल चेंजेस हो रहा है, उनमें अपना ओपिनियन रखता है, ठीक है, उसकी राय जो है बहुत मैटर करती है। तो सिटीजनशिप का मतलब हो गया, सिटीजन का मतलब हो गया कि एक ऐसा व्यक्ति जो कुछ ना कुछ अपने विचार, ओपिनियन, पॉलिटिकल इंक्लिनेशंस रखता है, है ना, उसका उस, उस समाज में, उस क्षेत्र में, उस शहर में एक पहचान है। क्या वो चीज वुमेन्स को मिल रही है? नहीं। तो कुल मिला के देखोगे कि इस रेनेसांस में, हमारे इस रिवाइवल वाले फेज में वुमेन्स को अगर आप उस जगह से कंपेयर करोगे जो मेंस की है, वुमेन्स की है, जो पुरुषों की है, वो वुमेन्स की नहीं है, ठीक है। The new deal of identity, यानी आइडेंटिटी, इंडिविजुअलिटी का एक व्यक्तिगत सेंस ऑफ इंडिविजुअलिटी जो थी, एक, एक सेल्फ खुद के होने का जो एक उस शहर में व्यक्ति के तौर पर एक जो पहचान का आभास है, वो जो है महिलाओं को नहीं था। Individuality and citizenship excluded women, उसमें महिलाओं को बाहर रख दिया गया था। क्लियर है? Man from aristocratic families dominated public life, यानी जो विशेष अधिकार संपन्न परिवार होते थे, इन अधिकार संपन्न परिवारों में जो पुरुष वर्ग है, पुरुष वर्ग लीडरशिप करता था। कुल मिला के अब आप कह सकते हैं कि परिवर्तन तो हो रहा है, इस परिवर्तित होने वाले समाज में भी अभी भी पुरुष ही नेतृत्व कर रहा था, पुरुष ही लीडरशिप को आगे लेके जा रहा था। महिलाओं की स्थिति उसमें सिर्फ एक सहायक के तौर पर है, एक एक असिस्ट करने वाले के तौर पर है, ठीक है, या पुरुष की अनुपस्थिति में आप कह सकते हैं कि उस रोल को प्ले करने के लिए है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो वही जगह ले लेगी जो पुरुष की जगह है। पुरुष की जगह महिला यहाँ पे नहीं लेगी, मेंस के प्लेस पर वुमेन्स नहीं आएंगे। यानी जगह लेने का मतलब है कि उसी तरह से आधिकारिक तौर पर उस उसको इंडिविजुअली ट्रीट नहीं किया जाएगा। जिस तरह से एक मैन को ट्रीट किया जाता है, एक इंडिविजुअल को ट्रीट किया जाता है, वो एक सिटीजनशिप कहलाता है अपने शहर का, उस तरह की पॉलिटिकल आइडेंटिटी, उस तरह की सोशल प्रेस्टीज उस महिला को नहीं मिलेगी, भले वो क्यों ना अपने हस्बैंड का अपने उसके एब्सेंस में बिजनेस ही क्यों ना रन करती हो, ठीक है। तो man from aristocratic families dominated public life, ठीक है। तो जो सामाजिक जीवन होता था, उस सामाजिक जीवन में पुरुष ही जो होता था वो नेतृत्व करता था और वही परिवार के निर्णय लेने वाले लोग होते थे। तो पितृसत्तात्मक समाज की तरफ हम बढ़ रहे हैं, पैट्रियार्कल फैमिली जो है, है ना, उसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं। पैट्रियार्कियल फैमिली हमें देखने को मिल रही। पैट्रियार्कियल फैमिली का मतलब होता है कि ऐसा परिवार जिसमें patri means father, the word patri simply means father, यानी फादर का जो डोमिनेशन है, फादर का जो रोल है, वो मतलब कोई चैलेंज नहीं कर सकता है उसको। परिवार में फादर बहुत इंपॉर्टेंट एंटिटी है, वही डिसीजन लेगा और वो डिसीजन सबके ऊपर इक्वली लागू होगा। मतलब परिवार के किसी भी सदस्य से रिलेटेड जो भी निर्णय लिए जाएंगे उन निर्णय को परिवार के उन सदस्यों को मानना पड़ेगा। और चूंकि पितृसत्तात्मक समाज है, पैट्रियार्कियल फैमिली है, इसलिए फादर अपनी लिगेसी को, है ना, अपनी विरासत को किसके साथ शेयर करेगा, अपने बेटों के साथ शेयर करेगा, ठीक है। इसीलिए इन परिवारों में जो पुत्र होते थे, बेटे होते थे, ठीक है, उनको पढ़ाया लिखाया जाता था प्रॉपर तरीके से, है ना, और इसके बाद उनको जो भी व्यवसाय है उसमें ट्रेन किया जाता था। तो ये गतिविधि आपको देखने को मिलेगी कि पिता की जगह जो है उसके बेटे लेंगे और पिता उनको ट्रेन करेगा, शिक्षित करके, व्यापार वगैरह में प्रशिक्षण उपलब्ध करा के, ताकि क्या होगा, <clears throat> आगे जाके उसकी जो लिगेसी है, उसकी जो विरासत है, वो उसके बेटों के द्वारा, उसके सन्स के द्वारा ट्रांसफर हो सके और आगे इनहेरिट, यानी इस तरीके से इनहेरिटेंस बढ़ता चला जाए। तो ये प्रोसेस हमें देखने को मिल रही है। विवाह संबंध प्रेम पर आधारित नहीं, विवाह संबंध सामान्य भावनाओं पर आधारित नहीं, मतलब ऐसा नहीं कि हमेशा ही ऐसा होगा। मैरिज रिलेशंस इमोशनल बॉन्डेज भी हैं, मैरिज रिलेशंस कहीं ना कहीं सोशल रिलेशंस भी हैं, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा इन शहरों में, अब ये थोड़ा सा साइड इफेक्ट अभी नहीं समझ में आ रहे हैं, लेकिन अगर आप आज के हिसाब से इतिहास को देखोगे तो आप कह दोगे कि यार ये तो ठीक है, चलो, है ना, मतलब कहीं ना कहीं आ, <clears throat> अच्छी चीज़ भी है, बट कहीं ना कहीं एक ऐसी चीज़ भी है जो व्यक्तियों के हृदयों को, दिलों को नहीं जोड़ती है एक्चुअल में, है ना, क्योंकि प्रोफेशनल रिलेशनशिप के ऊपर मैरिज अलायंसेस हो रहे हैं, ठीक है। तो marriages were intended to strengthen business alliances, यानी विवाह संबंध वगैरह भी स्थापित किए जाते थे। तो वो ये देख के, क्योंकि अब क्या है, जिन शहरों की आप बात कर रहे हो इटालियन स्टेट्स की, वो बेसिकली ट्रेड बेस्ड शहर हैं, उनकी इकोनॉमी ट्रेड से ही चलती है, है ना, और व्यापार वहां पर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसलिए यहां पर उस व्यापार के अलावा लोग कुछ सोचते ही नहीं थे, बिजनेस के बाहर उनका कुछ नहीं जाता था, ना, उनका दिमाग जो है, उनका डोमेन जो है प्रॉफिट मेकिंग बिजनेस ओरिएंटेड था। तो इसलिए जब ह्यूमन रिलेशनशिप्स की बात आएगी तो उसमें भी वो क्या कहेंगे कि यार कैसे दो बड़े मर्चेंट्स हो गए, अब वो दो बड़े मर्चेंट्स हो गए, उनको आगे अपने ट्रेड को और आगे फ्लरिश करना है, तो उन्होंने आगे वैवाहिक संबंध अपने बेटे बेटियों के वैवाहिक संबंध स्थापित किए और इस तरीके से वैवाहिक संबंध स्थापित करके उन्होंने क्या किया, अपने रिलेशंस को, बिजनेस रिलेशंस को एक अलायंस में बदल दिया, एक तरीके की ट्रीटी में, संधि में, एक तरह की जॉइंट वेंचर में बदल दिया। क्लियर है? तो ये एक चीज आपको देखने को मिल रही है। तो ये थोड़ा सा एक बड़े लेवल की सोच है, हालांकि अभी ये जरूरी भी था इस तरीके के बिजनेस अलायंसेस ताकि ट्रेड को बूस्ट किया जा सके, ठीक है ना। चलो, if an adequate dowry could not be arranged, daughters were sent to convents to live the life of a nun. अब आप देख रहे हैं ये चीज आपको सोचने पर थोड़ा सा क्या करेगी, विवश करेगी, फोर्स करेगी कि ये, ये जो है वो थोड़ा सा सिस्टम ठीक नहीं है, है ना। तो बेटियाँ जो होती हैं अगर उनके पास पर्याप्त पैसा नहीं है विवाह करने के लिए किसी भी माता पिता के पास, ठीक है, तो वो लोग क्या करते थे, क्योंकि विवाह करने के लिए इसका मतलब हमें समझ में आ गया कि अगर आपको शादी करनी है तो आपको पर्याप्त एफ्लुएंट होना पड़ेगा, पर्याप्त संपन्न होना पड़ेगा। अगर आप अपनी बेटी के लिए दहेज उपलब्ध नहीं करा पा रहे हैं, उस समय डॉरी उपलब्ध नहीं करा पा रहे हैं, पर्याप्त मात्रा में धन उपलब्ध नहीं करा पा रहे हैं, तो उसका एक साइड इफेक्ट ये देखने को मिलता था कि वो लोग विवाह नहीं करते थे फिर अपनी बेटियों की, ठीक है। और विवाह ना करके फिर वो करते थे अपनी बेटियों को क्या कर देते थे, नन बनने के लिए, नन का जीवन जीने के लिए, यानी एक मॉन्क की तरह लाइफ या एक स्पिरिचुअली जो है वो स्पिरिचुअल लाइफ डेडिकेट करने के लिए उनको आगे भेज दिया जाता था कि आप अपना जीवन जो है वो भगवान के लिए, ईश्वर के लिए दीजिए। तो ये एक हो सकता है बड़ा कंसेप्ट भी रहा होगा, लेकिन आगे जाके अभी आप देखोगे कि ये चीज़ सोसाइटी में जो है वो एक तरीके का डिस्टरबेंस भी क्रिएट करेगी। एक होता है कि आप अपनी विल से जो है वो स्पिरिचुअल लाइफ में जा रहे हैं, एक होता है कि आउट ऑफ सोशल प्रॉब्लम्स या सोशल फोर्स जो है, सामाजिक एक uh, जो मजबूरी है उसकी वजह से आप जा रहे हैं धार्मिक जीवन को जीने के लिए, तो आपका जो मन है वो धर्म की तरफ नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपके पास पर्याप्त संपत्ति नहीं थी, पर्याप्त धन देने के लिए नहीं था, विवाह में उस समय धन लगता था। अब ट्रेड बेस्ड सोसाइटी में ये चीज़ें हैं कि हर एक चीज़ को कहीं ना कहीं कॉमर्स या मॉनेटरी टर्म्स में देखा जाने लग गया था, इसलिए सफिशिएंट अमाउंट में पैसा ना होने की वजह से, दहेज का पैसा उपलब्ध ना कराने की वजह से या व्यवस्था ना किए जाने की वजह से वो लोग अपनी बेटियों को नन बनने के लिए भेज देते थे, ठीक है। <clears throat> Public role of women was limited, यानी जो महिलाएँ थी उनका जो सामाजिक जीवन था, उनका जो पब्लिक लाइफ था वो बहुत ही सीमित था, बहुत ज्यादा लिमिटेड था। क्लियर है? And they were looked upon as keepers of the household, और ज्यादातर उनको इसी रूप में देखा जा सकता था कि वही वो जो है वो घर का काम काज देखने और चलाने वाले हैं और वो घर के कामकाज को बेहतर तरीके से चलाएँ, इसी से आगे जो है वो चीज़ें बढ़ेंगी, उसी से जो है सबका वेलफेयर होने वाला है। तो कुल मिला के महिला और पुरुष इस रिवाइवल के दौरान भी अंतर में आ गए। और अंतर में कैसे आ गए? एक व्यक्ति लीड कर रहा है और दूसरा व्यक्ति सिर्फ ये है कि हाँ आप घर में पूरे हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ को मैनेज करें और हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ को मैनेज करने के साथ साथ असिस्ट करते रहें आप अपने हस्बैंड को, ठीक है। तो ये है। लेकिन अब हमें कुछ परिवर्तन देखने को मिलेंगे। कौन कौन से परिवर्तन हैं? वो परिवर्तन ये है कि इटली में कुछ लोग हैं, कुछ ऐसे बड़े ट्रेडर्स हैं, ठीक है, कुछ ऐसे लोग हैं, एफ्लुएंट लोग हैं, संपन्न परिवार के लोग हैं, ठीक है, जिन्होंने कुछ नए एग्जाम्पल सेट किए। ये कौन लोग थे? तो इन्हीं में से एक हमारे पास लेडी का जिक्र आता है जो वेनिस की रहने वाली हैं, कैसेंड्रा। तो जो वेनिस की रहने वाली ये कैसेंड्रा हैं, ठीक है, ये एक संपन्न परिवार में पली बढ़ी, संपन्न परिवार में इनका जन्म हुआ, ये पली बढ़ी और इसके बाद फिर इनके जो फादर हैं, इनके फादर इनको एक चर्च में एक मॉन्क के पास रखते हैं, किस लिए? ताकि ये फिलॉसफी का अध्ययन कर पाएँ और बाकी सारे जो रिलीजियस सब्जेक्ट्स हैं उनका भी अध्ययन कर पाएँ, समाज को समझ पाएँ बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। इसके बाद जब इनकी पढ़ाई लिखाई पूरी होती है तब ये फिर इनकी इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़ बहुत आगे बढ़ चुकी होती है, ठीक है। और उसके बाद फिर ये क्या करती हैं, राइटिंग करना शुरू करती हैं, अपने विचारों को अभिव्यक्त करना शुरू करती हैं, ठीक है। और अपने विचारों को अभिव्यक्त करने के साथ साथ वुमेन एम्पावरमेंट की तरफ ध्यान देती हैं। और इनका क्या कहना है, women ought to seek and embrace these studies, यानी हर जो वुमेन है उस वुमेन को इन चीज़ों का, यानी ह्यूमनिस्ट जो कंसेप्ट है, ह्यूमनिस्ट व्यू ऑफ जो आज कंसेप्ट चल रहे हैं उनको स्टडी करना चाहिए और स्टडी करके उसके अकॉर्डिंग जो है वो काम करना चाहिए। कुल मिला के एक इनका कहना था कि अगर ज़्यादा से ज़्यादा महिलाएं इस चीज़ को करेंगी, यानी पढ़ाई हो गया या आज जो मॉडर्न व्यूज़ नए नए आ रहे हैं उनको एम्ब्रेस करना हो गया, तो उससे क्या होगा, उससे कुछ परिवर्तन निकल के आएंगे। क्लियर है? चलो तो आगे आप देखोगे कि उनकी ये कैसेंड्रा जो है उनकी प्रोफिशिएंसी, उनके नॉलेज की वजह से आ, इनकी जो सिस्टर है उस समय यूनिवर्सिटी ऑफ पैजुआ से ग्रेजुएट होने वाली थी, ठीक है। तो इनको इनकी प्रोफिशिएंसी और इनकी इंटेलेक्चुअल एबिलिटी की वजह से यूनिवर्सिटी ऑफ पैजुआ जो है वो लेक्चर वगैरह देने के लिए बुलाएगी। सो, इनको इनविटेशन दिया जाने लग गया दूर दूर तक। इटली की जो सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी थी यूनिवर्सिटी ऑफ पैजुआ, वहां पर इन्होंने लेक्चर देना शुरू किया। मतलब एक आध लेक्चर है ये, ये ग्रेजुएशन सेरेमनी जो थी इनकी सिस्टर की उसमें गई थी, अपने सिस्टर की ग्रेजुएशन सेरेमनी में। और इस तरह से अब आप समझ सकते हो कि महिलाओं को पढ़ने लिखने का, यानी कुछ परिवार ऐसे होते थे जो परिवार महिलाओं के पढ़ने लिखने की तरफ थोड़ा सा ध्यान देते थे और उनको आप देख रहे हो कि बड़ी यूनिवर्सिटीज में क्या कर रहे हैं, दाखिला दिला रहे हैं, प्रॉपर शिक्षा उपलब्ध करा रहे हैं और उनको एक ऐसा जीवन दे रहे हैं जो जीवन उनको पसंद है। जैसे ये राइटर बन रही है और कैसेंड्रा राइटर बनने के साथ साथ अपने समकालीन जितने भी बड़े फिलोसोफर्स हैं, ठीक है, इन फिलोसोफर्स के साथ में ओपिनियंस का एक्सचेंज करेगी, ठीक है। प्रिंटिंग वगैरह आ चुकी थी तो लेटर राइटिंग हो गया, ठीक है, बुक रीडिंग हो गया, इन सब में कैसेंड्रा जो है वो बहुत दक्ष है, ठीक है, बहुत परफेक्शन है उसका कैसेंड्रा का। और पढ़ने के बाद अब महिलाओं के साथ क्या होना चाहिए, महिलाओं की स्थिति कैसी होनी चाहिए, ठीक है, महिलाओं को इस बदलते हुए समाज में किस तरीके का रोल प्ले करना चाहिए, और इसके अलावा अपने सोशल पॉलिटिकल इकोनॉमिक आइडियाज को इन फिलोसोफर्स के साथ लेटर्स में एक्सचेंज करती थी, ठीक है। इवन आगे आप देखोगे कि और बड़े बड़े जगहों पर कैसेंड्रा को जो है वो बुलाया जाएगा लेक्चर्स वगैरह के लिए, यानी अपने ज़माने की कैसेंड्रा जो है वो एक बहुत बड़ी स्कॉलर जो हो जाए, है ना, तो स्कॉलर के तौर पर जानी जाएंगी, एक बहुत बड़े इंटेलेक्चुअल के तौर पर जानी जाएंगी, ठीक है। तो ये एक अचीवमेंट है कुछ वुमेन्स के लिए। मतलब जहां एक तरफ हमें देखने को मिल रहा है कि समाज पितृसत्तात्मक है और महिलाओं का जो पब्लिक लाइफ है वो बिल्कुल रेस्ट्रिक्टेड है, महिलाओं को पब्लिक लाइफ में बिल्कुल भी आने नहीं दिया जा रहा। ऐसे समय में कुछ ऐसे उदाहरण भी आपको मिलते हैं जो पब्लिक लाइफ में देखो एक अच्छे एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं। इसके अलावा हमें कुछ और आ, <clears throat> महिलाओं का जिक्र मिलता है, ठीक है, जैसे आ, मार्केसा, ठीक है। सो मैटुआ की मार्केसा जो है, ठीक है, ये एक्चुअली टाइटल है इनका, इनका एक्चुअल नाम इजाबेल था। सो मार्केसा ऑफ मैंटुआ इसाबेल, तो इसाबेल जो है she will also rule, ठीक है, ये स्पेन को रूल करेगी जब इसका हस्बैंड जो है फर्डिनांड, फर्डिनांड सेकंड की डेथ हो जाती है, तो फर्डिनांड सेकंड के अब्सेंस के बाद ये इजाबेल जो है ये बाकायदा रूल करेगी। और इवन ऐसा कहा जाता है कि ये जो इजाबेल है ये कैसेंड्रा के विचारों से प्रभावित होकर इसको बुलाएगी भी कि आप आ जाइए, ठीक है। और ये खुद भी अपने आप में काफी इंटेलेक्चुअल और ब्रिलियंट वुमेन थी, तो वो कैसेंड्रा को बुलाती है कि क्यों ना आओ और हम लोग साथ में मिलकर शासन व्यवस्था यहाँ पर चलाएं। लेकिन अब ये था कि उस समय कुछ वॉर की सिचुएशंस भी चलती रहती थी और सेम टाइम पर इटली और फ्रांस के बीच में भी कुछ कन्फ्लिक्ट्स चलेंगे, तो इन कन्फ्लिक्ट्स के चलते कैसेंड्रा मना करती है कि नहीं, अब इस तरह की अनस्टेबल सिचुएशंस में मैं आके आपके साथ काम नहीं करूंगी, क्योंकि अभी हम लोग जिन जिन डोमेन्स में, जिन जिन जोग्राफिकल एरियाज में रह रहे हैं वो दोनों जोग्राफिकल एरियाज एक दूसरे के कॉन्फ्लिक्ट में हैं, ठीक है। तो कुल मिला के हमने इस पूरे व्यू में, इस पूरे वीडियो में ये देखा, <clears throat> ये व्यू किया कि जो वुमेन्स की कंडीशन है, जो वुमेन्स के एस्पिरेशंस हैं, वो एक तरफ तो बहुत रेस्ट्रिक्टेड हैं, लेकिन दूसरी तरफ समाज का एक तबका ऐसा भी है जो वुमेन्स को थोड़ा सा इंडिपेंडेंस भी दे रहा था। लेकिन ये इंडिपेंडेंस भी ऐसी नहीं थी, ठीक है, कि वो पूरी तरीके से एक बल्क लेवल पे आपको देखने को मिले या एक बड़ा ग्रुप ऑफ सेक्शन आपको देखने को मिले। कुछ एक चंद ऐसी महिलाएं हैं जो कह दें कि out of circumstances, out of family support एक बहुत बड़े लीडरशिप की तरफ जा रही हैं, लेकिन मैक्सिमम वुमेन्स जो है वो आपको सिर्फ हाउस होल्ड एक्टिविटीज तक कन्फाइंड मिलेंगी। तो होपफुली आपको ये Aspirations of Women वाला वीडियो समझ में आ गया होगा कि उस दौरान बदलते हुए यूरोप के परिवेश में महिलाओं की क्या स्थिति थी। तो बने रहिए Magnet Brains के साथ। Thank you.